आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है vaidik urja में। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे KartikPurnima की। देखिए, कार्तिक का माह जो था वो बहुत ही अच्छा और पवित्र माह माना जाता है, मोक्ष का द्वार इसे कहते हैं, परंतु ये जाने वाला है। आखिरी दिन है कार्तिक के महीने का और आप लोगों के लिए ये दिन कैसे खास बना सकते हैं हम, तो इसके लिए उपाय आपके लिए कुछ लेकर आई हूँ जिसको करने से आपको बहुत अच्छा महसूस होगा, आप लोगों के जीवन में जो भी दिक्कतें हैं सब दूर हो जाएंगी। ये उपाय आप ज़रूर करके देखें। कार्तिक के महीने में तुलसी का जो महत्व है वो बहुत ज़्यादा है। सब लोग तुलसी के नीचे दिया जलाते हैं कार्तिक के पूरे माह में, और इसके साथ साथ तुलसी पूजा का विधान है, तुलसी विवाह भी कार्तिक के महीने में किया जाता है। वैसे तो आपको ये पहले ही पता होगा कि तुलसी का पौधा अगर कार्तिक के महीने में घर में लगाया जाए तो उससे बहुत शुभ परिणाम मिलते हैं। अगर आपने इसको मिस किया है, अगर आप कार्तिक के पूरे महीने में तुलसी का पौधा नहीं लगा पाए हैं, तो ऐसे में आपको KartikPurnima के दिन अगर आप घर में तुलसी का पौधा लगा सकते हैं तो इससे शुभ कुछ नहीं हो सकता। KartikPurnima के दिन आप नया तुलसी का पौधा खरीद कर लाएं और उसे अपने घर में लगाएं। अगर पहले से ही मौजूद है तो आपने ज़रूर इसकी पूजा की होगी, तो ये आपके लिए और भी ज़्यादा अच्छा उपाय सिद्ध होगा। अगर आपने कार्तिक के पूरा माह में तुलसी पूजा की है तो उन पत्तों से ये उपाय किया जा सकता है। KartikPurnima के दिन आप अपना नहा धोकर अपने कामों से निर्वित हो जाएं। उसके बाद आप तुलसी का पूजन करें। तुलसी का पूजन, जिस तुलसी का आपने सारा महीना पूजन किया है उसी तुलसी का पूजन करें। अगर आप नई तुलसी लेकर आए हैं तो उसका भी पूजन कर सकते हैं। तो आप उसका पूजन करके विधि विधान के साथ उसमें से ग्यारह पत्ते तोड़ लें। देखिए, कहीं-कहीं आपको ये मिल जाएगा कि तुलसी जो है वो आप लोगों को पूर्णमासी के दिन नहीं तोड़नी चाहिए, परंतु ऐसा कोई विधान नहीं है। Purnima के दिन तुलसी तोड़ सकते हैं। सिर्फ एक दिन ऐसा माना जाता है, द्वादशी का दिन। जब दो एकादशियाँ होती हैं उसके बाद दो द्वादशियाँ भी आती हैं, उन दिनों में तुलसी को नहीं तोड़ा जाता। इसके पीछे कारण है, इसे अगली वीडियो में मैं आपको बताने की कोशिश करूंगी। तो इस भ्रम में ना रहें कि पूर्णमासी के दिन हम तुलसी तोड़कर उसका प्रयोग नहीं कर सकते, परंतु हाँ, प्रार्थना करनी ज़रूरी है, इस बात का ध्यान रखें। ग्यारह पत्तों पर आप श्री लिखें। देखिए, कुछ भी आप हल्दी से भी लिख सकते हैं, कुमकुम से भी लिख सकते हैं। श्री जो मंत्र है वो माँ लक्ष्मी का बीज मंत्र माना जाता है। उन ग्यारह पत्तों पर आप श्री लिख लें। इसे आप अगर हल्दी से लिखते हैं तो बहुत शुभ होगा, क्योंकि हल्दी माँ लक्ष्मी और भगवान विष्णु दोनों को ही बहुत प्रिय होती है। हल्दी को आप गंगा जल से भिगो लें, उसके बाद अनार की कलम से आप इसको श्री इन पत्तों पर लिखें। ग्यारह के ग्यारह पत्तों पर आपने ऐसा ही करना है। उसके बाद आप इन पत्तों को लेकर आप अपने घर के बर्तनों में डाल दें। बर्तनों में जिनमें आपने आटा रखा है, चावल रखे हैं, इन बर्तनों में आप तुलसी के ग्यारह पत्तों को अलग-अलग बर्तनों में डाल दें। ऐसा करने से आपके घर में बरकत बढ़ेगी, अन्नपूर्णा निवास करेंगी। माँ लक्ष्मी जो है वो अन्नपूर्णा ही है। अन्नपूर्णा आपके घर में जब निवास करेंगी तो आप लोगों के घर में कुछ भी बुरा नहीं होगा।
आपके घर में हमेशा धन की बरकत बनी रहेगी, दिक्कतें दूर होंगी, मुश्किलें दूर होंगी, धन की समस्याओं से मुक्ति मिलेगी। बहुत ही अच्छा उपाय है, इसे करके ज़रूर देखें। ग्यारह पत्ते आपने तुलसी के लेने हैं, उसके बाद आपने हल्दी से उन पर श्री लिखना है। एक बात का ध्यान ज़रूर रखें, इनको तोड़ने से पहले तुलसी की पूजा करें और उनसे क्षमा याचना करें तोड़ने के लिए। तो इस प्रकार से, इस विधान से इस उपाय को करें, आप लोगों को ज़रूर इसकी शुभता प्राप्त होगी। तुलसी के पूजन के साथ साथ आप KartikPurnima के दिन विष्णु पूजन भी ज़रूर करें, क्योंकि विष्णु पूजन का विधान भी बहुत ज़्यादा है। तुलसी भगवान विष्णु को अर्पित भी करें, ऐसा करने से भगवान विष्णु की आपको प्रसन्नता प्राप्त होती है, शुभता प्राप्त होती है। भगवान विष्णु को जब आप तुलसी चढ़ाते हैं तो माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं। तो इस उपाय को ज़रूर करें। कार्तिक का आखिरी दिन है, आप इसे बिल्कुल भी मिस ना करें। इस उपाय को करने से पूरा साल आपके घर में धन की बरकत बनी रहेगी। जिस प्रकार हम कहते हैं कि ग्रहण दोष जब होता है, ग्रहण जब लगता है, तो उस समय पर अपने भोजन में तुलसी डालकर रख देनी चाहिए। ऐसा करने से भोजन जो है वो ग्रसित नहीं माना जाता, यानी कि किसी भी नेगेटिव एनर्जी से आपका भोजन खराब नहीं होता। इसी प्रकार से अगर KartikPurnima के शुभ अवसर पर आप तुलसी को अपने घर के भोजन के डिब्बों में डालकर रखते हैं तो आपको विशेष रूप से वो प्रभाव देते हैं और उनकी पॉजिटिव एनर्जी जब आप उन्हें रोज़ाना बनाकर खाते हैं तो आपके अंदर वो पॉजिटिविटी जाती है। तो इस तरह से इस उपाय को करने से घर में बरकत रहेगी, आप में भी पॉजिटिव एनर्जी का प्रवाह होगा। बहुत ही अच्छा उपाय है, ज़रूर कीजिए। आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।